तो दोस्तों फिर से स्वागत करता हूं आपका एक और नए शानदार वीडियो पर। अगर आप इस वीडियो को भारत के किसी भी हिस्से से देख रहे हो और फ्यूचर में कभी भी अंडमान Trip प्लान करने के बारे में अपनी सोच रखते हो तो आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, क्योंकि हम इस चैनल पर भारत के हर हिस्से से अंडमान तक के लिए बेस्ट टूर पैकेज के ऑप्शंस लेकर आते रहते हैं। तो इसलिए आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कोई भी टूर पैकेज की इन्फॉर्मेशन आपसे कभी मिस ना हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं फिर से लेकर आ गया हूँ Kolkata से अंडमान के लिए एक और नए टूर पैकेज के ऑप्शंस लेकर। तो दोस्तों इस पैकेज की पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप किए जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस पैकेज का नाम है exotic Andaman air package ex Kolkata और यह पैकेज खास तौर पर IRCTC की तरफ से लाया गया पैकेज है, जिसमें आप इस पैकेज को अपने किसी भी कैटेगरी के अकॉर्डिंग बुक कर सकते हैं। और इस पैकेज की तारीख 11 मार्च 2023 को रखी गई है, जिसमें आपकी फ़्लाइट डायरेक्ट Kolkata से पोर्ट ब्लेयर के लिए होगी, जिसमें इस पैकेज में आपको अंडमान में 5 रातें और 6 दिन बिताने को मिलेंगे, जिसमें से आप 3 रातें पोर्ट ब्लेयर पर, एक रात हैवलॉक और एक रात नील आइलैंड पर बिता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम पूरे डिटेल्स के साथ यह जान लेते हैं कि इस पैकेज में हमें क्या क्या फैसिलिटी मिलने वाली है। तो इस पैकेज में आपको Kolkata से पोर्ट ब्लेयर के लिए आने और जाने की इकोनॉमिक क्लास की एयर टिकट की फैसिलिटी मिलेगी। और अगर बात करें एकोमोडेशन के बारे में तो आपके पूरे अंडमान Trip के दौरान सभी जगहों पर आपको एयर कंडीशन रूम की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें पोर्ट ब्लेयर पर आपको THG grand और हैवलॉक आइलैंड पर THG blue और नील आइलैंड पर THG aura resort जैसे एकोमोडेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। और साथ ही सभी होटलों और रिसोर्टों पर 5 दिन के ब्रेकफास्ट और डिनर दोनों इस पैकेज में इंक्लूड रहेंगे। और इस पूरे अंडमान Trip के दौरान साइट सीइंग और ट्रांसफ़र के लिए शेयरिंग बेसिस पर व्हीकल की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। और साथ ही इस पैकेज में फेरी टिकट्स, एंट्री टिकट्स और ट्रैवल इंश्योरेंस और GST जैसे सभी तरह के टैक्सेस इस पैकेज में इंक्लूड रहेंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम जान लेते हैं इस टूर पैकेज के पूरे डेट के बारे में, जिसमें आपके पहले दिन की शुरुआत Kolkata एयरपोर्ट से होगी, जहां से आप पोर्ट ब्लेयर के लिए रवाना हो जाएंगे। पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट पहुंचने के बाद आपको रिसीव कर होटल पहुंचा दिया जाएगा और लंच के बाद दोपहर में आपको कार्बिन्स कोव बीच जैसे पर्यटक स्थल पर विजिट कराया जाएगा। और उसके बाद आपको अंडमान के ऐतिहासिक स्थल सेल्यूलर जेल पर विजिट कराया जाएगा और उसी शाम आप इस जेल पर आयोजित लाइट एंड साउंड शो को भी देख पाएंगे।
और दूसरे दिन आपको रॉस आइलैंड विजिट कराया जाएगा, जहां आप ब्रिटिश शासन के दौरान बनाए गए church, office, printing press, chief commissioner house जैसे कई इमारतों के खंडरों को देख सकते हैं। और उसके तुरंत बाद आपको North Bay island visit कराया जाएगा, जहां आप समुद्री कॉरल्स और कई सारे समुद्री जीव जंतु को देख पाएंगे। और इवनिंग में आप पोर्ट ब्लेयर सिटी को एक्सप्लोर करने के साथ यहां कुछ खरीदारी भी कर सकते हैं। और तीसरे दिन सुबह पैक ब्रेकफास्ट के साथ होटल से चेकआउट कर आप सभी को क्रूज शिप के जरिए हैवलॉक आइलैंड ले जाया जाएगा। हैवलॉक आइलैंड पहुंचने के बाद होटल और लंच के बाद दोपहर के समय आपको विजिट कराया जाएगा एशिया के बेस्ट बीचों में से एक राधानगर बीच पर, और उसके कुछ देर बाद काला पत्थर बीच पर। और चौथे दिन ब्रेकफास्ट के बाद होटल से चेकआउट कर आप ऑप्शनल टूर के रूप में एलिफेंटा बीच विजिट कर सकते हैं। और इसके बाद आपकी अगली डेस्टिनेशन नील आइलैंड होगी। नील आइलैंड पहुंचने के बाद होटल और कुछ देर आराम के बाद आपको नील आइलैंड के फेमस नेचुरल बीच और लक्ष्मणपुर बीच पर विजिट कराया जाएगा, जहां आप खूबसूरत सनसेट व्यू को देख पाएंगे। और पांचवें दिन ब्रेकफास्ट के बाद आपको विजिट कराया जाएगा भरतपुर बीच पर, जहां पर आप स्विमिंग, ग्लास बॉटम राइड या फिर स्नॉर्कलिंग जैसे वाटर एक्टिविटीज़ को ट्राई कर सकते हैं। और साथ ही उसी दिन दोपहर में आपकी वापसी नील आइलैंड से पोर्ट ब्लेयर के लिए हो जाएगी। और छठे दिन आपकी इस पूरे अंडमान ट्रिप की आखिरी दिन होगी, जिसमें आपको आपकी फ़्लाइट के अनुसार एयरपोर्ट ड्रॉप कर दिया जाएगा और आपकी वापसी पोर्ट ब्लेयर से अपने शहर के लिए हो जाएगी। और इस तरह से आपकी 5 रातें और 6 दिन की अंडमान टूर पैकेज पूरी हो जाएगी। तो अब हम जान लेते हैं कि इस पैकेज को किस तरह से बुक किया जाए। तो इस पैकेज को बुक करने के लिए आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक पर क्लिक करना होगा और इसके बाद आप सीधे IRCTC की ऑफिशियल साइट में पहुंच जाएंगे, जहां आपको इस पैकेज से जुड़ी पूरी डिटेल्स और सारी टर्म एंड कंडीशन को अच्छी तरह से पढ़कर आप इस पैकेज को बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि यह टूर पैकेज आपको पसंद आई हो। अंडमान के ऐसी टूर पैकेज की जानकारी के लिए Andaman tour package YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। तो हम आप सभी लोगों की अच्छी यात्रा की कामना करते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जब भी आप आए अंडमान, पूरा घूमिए अंडमान। जय हिंद, जय भारत।